दोस्तों नमस्ते, सौंदर्य यूट्यूब चैनल पर मैं ललन जी आपका स्वागत करता हूँ। चलिए दोस्तों, आज बात करेंगे चमत्कारी पौधा क्या है दोस्तों। तो चमत्कार किसे कहते हैं? जैसे कि अगर किसी हम पेड़ को इस्तेमाल करते हैं किसी दवा के रूप में या किसी तंत्र मंत्र के रूप में, तो उसको चमत्कार कहते हैं। जैसे कि एक बांदा ले लो आप, तो बांदा कभी पेड़ के नीचे नहीं उगता, वो हमेशा पेड़ के ऊपर ही उगता है, क्योंकि ये ज़मीन में नहीं उग सकता है, ये पेड़ पे ही उगता है। तो बांदा के बहुत सारे फ़ायदे हैं। और भी दोस्तों बहुत सारे पेड़ों के बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों वीडियो विडियो को लाइक भी कर लें और बेल आइकन को भी दोस्तों दबा देना, ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले, क्योंकि मैं ऐसी वीडियो लाता रहता हूं दोस्तों। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चमत्कारी पौधा क्या है, तो प्ले स्टोर को ओपन कर लेते हैं दोस्तों। प्ले स्टोर को हमने ओपन कर दिया, यहाँ पे डाल देते हैं चमत्कारी पौधे। अब ये दोस्तों हमने यहाँ पे डाल दिया चमत्कारी पौधे। यहाँ पे देखिए दोस्तों बहुत सारी एप्लीकेशन आ चुकी है। अब इसमें से हमें इंस्टॉल कौन सी करनी है, तो चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि हम लोग वही वीडियो बनाते हैं जो सबसे अच्छी एप्लीकेशन होती है। तो देखिए दोस्तों ये वाली आ गई चमत्कारी पौधे संपूर्ण जानकारी, तो इसी को दोस्तों इंस्टॉल कर लेते हैं। तो हमने इसको इंस्टॉल कर रखा है, आप भी इंस्टॉल कर लीजिए। इसको बाहर होम स्क्रीन पर चल के ओपन करते हैं। तो ये दोस्तों होम स्क्रीन पे आ गए, यहाँ से इसको ओपन कर लेते हैं। ये दोस्तों यहाँ पे ओपन कर लिया हमने इसको। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों ये ऐसा इसका इंटरफेस खुलेगा। चमत्कारी पौधे जो करते हैं हर इच्छा पूरी होती है। इसमें दोस्तों पहले समझ लेते हैं थोड़ा थोड़ा। फिर यहाँ पे देखिए दोस्तों चमत्कारी पौधे औषधि चमत्कार, यहाँ पे दोस्तों औषधि का चमत्कार दिखाया गया है पौधे से। और यहाँ पे दोस्तों चमत्कारिक पौधे तांत्रिक चमत्कार, यहाँ पे दोस्तों तांत्रिक वाले जो होते हैं तो पौधे ही इस्तेमाल करते हैं। और यहाँ पे दोस्तों केले का औषधीय महत्व, इसमें दोस्तों औषधि के बारे में भी दिया गया है। ये चमत्कारिक पत्तियाँ हैं दोस्तों, इन पत्तियों से क्या-क्या बनता है, क्या-क्या होता है, उसके बारे में बताया गया है। यहाँ पे घर के लिए शुभ वृक्ष, तो दोस्तों घर में बहुत सारे लोग अपने अपने घर में वृक्ष लगाते हैं, जैसे कि कोई तुलसी का लगाता, कोई बेल का लगाता, कोई समी का पौधा लगाता। इसी प्रकार इसमें बहुत सारे नाम दिए गए हैं, आप देख सकते हैं इसमें। और नीचे दोस्तों पेड़ पौधों का वास्तु, कहाँ लगाएं कौन सा पौधा, तो ये भी दोस्तों इसमें बताया गया वास्तु के हिसाब से आपको कौन सा पौधा किस दिशा में घर के अंदर लगाना है, तो दोस्तों वो यहाँ से आप जानकारी कर सकते हैं। और इसमें नीचे दोस्तों दिया गया है रहस्यों से भरी हुई एक पेड़ पौधे की दुनिया, तो दोस्तों इसको भी आप देख लीजिए। मांसाहारी पौधे, कुछ और अजूबे पौधे, खून पीने वाला पौधा, दोस्तों इसमें बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं। तो इस प्रकार आप इसमें से जान सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे दिखाया गया है मुर्दा पौधा, तो दोस्तों इसको हम कैसे जानेंगे, तो दोस्तों इसी एप्लीकेशन के ज़रिए जानेंगे। तो यहाँ से आप जान सकते हैं मुर्दा पौधा कौन सा होता है। यहाँ पे दोस्तों आंकड़े के ये उपाय जानेंगे तो आप भी मानेंगे ये है चमत्कारी। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए, और आगे देखिए घर में लगाइए मच्छरों को दूर भगाने वाले पौधे हैं। अब दोस्तों, घर में अगर मच्छर आपके हैं तो आप पौधा लगा करके मच्छरों को दूर भगा सकते हैं। मच्छरों से यानी राहत आपको मिलेगी। और यहाँ पे दोस्तों औषधीय पौधों का महत्व, यहाँ पे दोस्तों इसको आप पढ़ सकते हैं। जिस विषय में आपको जानकारी चाहिए उस विषय के बारे में इस एप्लीकेशन में बताया गया है। तुलसी एक दिव्य पौधा है। तो दोस्तों यहाँ इसको आप देख सकते हैं, तुलसी एक दिव्य पौधा है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। जैसे कि वीडियो को दोस्तों मैं ज़्यादा लंबा ना करते हुए थोड़ा संक्षेप में ही बनाना चाहता हूँ, तो आपको मैं एक चीज़ ओपन करके दिखा देता हूँ। अब दोस्तों इसी को मैं देख लेता हूँ, मुर्दा पौधा। यह पौधा या फिर फूल है, कई लोग इसे फूल ही समझते हैं। इंसान से बड़ा होता है और भयानक दिखता है। यह पौधा इंडोनेशिया में पाया जाता है और लोग इसे कोपर्स को कोपर्स फ्लावर या मुर्दा फूल कहते हैं। वजह है इसकी दुर्गंध। इसके पास जाना नरक जैसी अद्भुत अनुभूति से कम नहीं, क्योंकि इस तीव्र गंध किसी मरे हुए जीव के शरीर की गंध जैसी होती है। तो दोस्तों ऐसे ऐसे पेड़ होते हैं। तो अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और करावें, हमारे वीडियो को लाइक भी करें और दोस्तों दोस्तों में शेयर भी करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्ते।